सर्वेभ्यो नमः। मैं राजेश्वराचार्य संस्कृतम। आज हमारे यहाँ एक शिष्य आए हैं, बहुत प्रिय हैं। हमने जो पिछला वीडियो बनाया था व्याकरण शास्त्र पढ़ने की पात्रता और व्याकरण शास्त्र की महिमा, तो इस तरह से बहुत हमारे शिष्यों को अच्छा लगा और कई फोन भी आए। आप तो आज पहुंच करके हमसे कह रहे हैं कि गुरुजी और इसके बारे में हमें बताइए। पूछिए शिष्य।
गुरुजी सादर चरण स्पर्श।
आशीर्वाद है, बोलिए।
गुरुजी वह वीडियो हम सबको बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छी बात, धन्यवाद।
कृपया बताइए कि व्याकरण शास्त्र क्यों पढ़ें और व्याकरण शास्त्र की महिमा क्या है?
अच्छा।
हम सबको जानने की इच्छा है गुरुजी, कृपा पूर्वक विस्तार से बताइए।
अच्छा, व्याकरण शास्त्र क्यों पढ़ें, व्याकरण शास्त्र की महिमा क्या है, यही जानने की इच्छा है।
जी जी।
ठीक है। हमारे सभी आचार्यगण, पंडित, विद्वान जो भी हैं, ये सब जानते हैं। एक श्लोक है, व्याकरणम बिना वाणी, भोजनम लवणम बिना, तांबुलम बिना राजा, ब्राह्मण तिलकम बिना। उस वाणी की शोभा नहीं है जो व्याकरण सम्मत शुद्ध रूपा सारगर्भित न हो, और उस भोजन में स्वाद नहीं आता यदि नमक न पड़ा हो। नमक की बहुत आवश्यकता है भोजन में, ऐसे ही वाणी बोलने में व्याकरण की आवश्यकता है। तांबुलम बिना राजा, वह राजा कौन जो तांबुल यानी पान भक्षण न करे, पान न खाए। देखिए बनारस में, काशी में जाकर सब पान खाते हैं और राजा महाराजा जैसे रहते हैं। भीतर का आनंद ही राजा है, समझ गए? हाँ। ब्राह्मण तिलकम बिना, वह ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं, उसकी कोई शोभा नहीं जिसके मस्तक पर तिलक न हो, वह शोभनीय नहीं है, वह ब्राह्मण पूजनीय नहीं है, समझे? अब आइए इसी विषय पर बोलता हूं। व्याकरणम बिना वाणी, वाणी की शोभा व्याकरण शास्त्र पढ़ने से है। व्याकरण शास्त्र सबको पढ़ना चाहिए, बिना व्याकरण शास्त्र पढ़े शुद्ध वाणी नहीं हो सकती।
जी।
वाणी कैसी? सत्य रूपा हो, सारगर्भित हो, मधुरा वाणी हो, समझे?
जी।
जितने वाणी के अच्छे गुण हो सकते हैं वे सब व्याकरण शास्त्र से प्राप्त किए जाते हैं, व्याकरण शास्त्र के अध्ययन से। और बताऊं, व्याकरण शास्त्र की वैसे तो अनंत महिमा है। व्याकरण शास्त्र पढ़ने वाला व्यक्ति जो वैयाकरण होता है वह गूढ़ शास्त्रों का अध्ययन कर लेता है, अर्थ निकाल लेता है। हम एक जगह गए थे, एक बड़े आचार्य जी जिनके यहाँ तंत्र शास्त्र की पुस्तकें रखी हुई थीं। मैंने श्री विद्या रत्नाकर उनसे निकलवाया और एक पेज पलट करके पूछा कि जरा आप इसको हमें समझाइए, तो वे नहीं समझा पा रहे थे। क्यों नहीं समझा पा रहे थे? व्याकरण का ज्ञान नहीं था उनको। व्याकरण पढ़े होते तो उसको वह स्वयं पढ़ लेते। और पुस्तक तो उनके पुस्तकालय में बहुत देखा, लेकिन संस्कृत में व्याकरण जिसने नहीं पढ़ा वह किसी दूसरे की सहायता लेकर के अर्थ लगा पाएगा। या तो खूब मजा हुआ विद्यार्थी रहा हो, संस्कृत वांग्मय को सही तरीके से जानता हो, वही कर पाएगा। सभी शास्त्रों से सार सार लेकर के वैयाकरण अपनी एक रचना बना देता है, जो आपके लिए कम समय में उस सार तत्व को आप प्राप्त कर पाते हैं। वैयाकरण मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि वह महर्षि है, मुनि है, उच्च विचारक है, सत्य का आधान उसी में होता है, सत्यम परम धीमहि वही जानता है। व्याकरण शास्त्र शब्द शास्त्र है, शब्द ब्रह्म है, तो ब्रह्म की उपासना करता है। जितने भी आप प्रयोग देखेंगे, सभी रूप देखेंगे, तो सब भगवान के नाम ही मिलते हैं वैयाकरण सिद्धांत कौमुदी में या लघु कौमुदी में, समझे?
जी।
तो भगवान के लाखों लाखों जप हो जाते हैं व्याकरण शास्त्र पढ़ने से, समझे?
जी, जी।
और बताऊं, पठपुत्र व्याकरणम यद्यपि बहुनाधीशे पठपुत्र व्याकरणम यह भी कहा गया है। कोई पिता अपने पुत्र से कह रहा है कि तुम अन्य अन्य शास्त्रों में फंसे पड़े हो, कुछ समझ में तो नहीं आ रहा तुम्हें। तुम व्याकरण शास्त्र यदि पढ़ लेते तो यह सब समझ में आ जाता। तो वह पिता कितना बुद्धिमान है कि अपने पुत्र को प्रेरित कर रहा है कि व्याकरण शास्त्र पढ़ो। और हमारे जितने विद्वान हैं, ये लोग व्याकरण शास्त्र की महिमा को बताएँ ताकि विद्यार्थियों में एक प्रेरणा मिले व्याकरण शास्त्र पढ़ने की। दूसरे दूसरे विषय के लोग अपने पास छात्र को पढ़ाने के लिए कहते हैं कि साहित्य पढ़ लो, यह शास्त्र पढ़ लो, जिस विषय के वे होते हैं उस विषय में कहते हैं, और ये कहते हैं कि व्याकरण शास्त्र नीरस है। बिल्कुल गलत बोलते हैं, व्याकरण शास्त्र नीरस नहीं है। जो व्याकरण शास्त्र पढ़ता है वो सभी शास्त्रों को पढ़ने वाला हो जाता है, उपनिषद के गुह्य ज्ञान को समझने वाला हो जाता है, वेदांत के गुह्य ज्ञान को समझने वाला होता है। जितने बड़े बड़े वेदांती हुए हैं, सब बड़े बड़े पहले के वैयाकरण हुए हैं। और गोस्वामी तुलसीदास, परम पूज्य गोस्वामी तुलसीदास महान वैयाकरण थे। उन्होंने ही जो है श्री रामचरितमानस की ऐसी रचना कर दी कि घर घर लोग पूजा करते हैं और कितने रामायणी उनके उस रचना को पढ़ करके लोक में भक्ति, ज्ञान, वैराग्य का विस्तार करते हैं और और उनके यहाँ भी धन धान्य से पूर्ण है, भरा हुआ है उनका। क्यों? भगवान राम के गुणगान की महिमा गोस्वामी तुलसीदास जी ने जिन सरल भाषा में कर दी, वे तो महान वैयाकरण थे। समझे? एक बार गए थे दूरदर्शन से जो है, हम सब प्रकाशन विभाग के एक संपादक थे, मैं था साथ में, हम दोनों मिलकर के योजना बनाए कि गोमुख से जो गंगा जी निकलती हैं और गंगा सागर तक जाती हैं, तो इस विषय पर जो है कुछ हम सब लेखन कार्य करें, जिसका प्रसारण जो है दूरदर्शन से दिखाया जाए। तो हम सब उसके मुख्य जो डायरेक्टर हैं उनके साथ बैठक किए। उस बैठक में डायरेक्टर साहब ने मुझसे पूछा कि आप तो वैयाकरण हैं, कठिन कठिन शब्दों का आप प्रयोग करेंगे तो कैसे बच्चों को इस विषय की समझ होगी? तो मैंने कहा कि परम पूज्य गोस्वामी तुलसीदास भी महान वैयाकरण थे, उन्होंने कैसा कैसा लिख दिया, कितना सरल लिख दिया कि गांव-गांव तक उनकी पोथी चल रही है, उनका ग्रंथ पूजा जा रहा है, दुनिया पूज रही है, पूरे विश्व में जो है श्री रामचरितमानस सुना जाता है, पढ़ा जाता है, घर घर दोहा पाठ किया जाता है, सुंदरकांड का पाठ किया जाता है।
तो वो भी महान वैयाकरण थे। तो महान वैयाकरण ही सरल से सरलतम कार्य कर देते हैं, और क्योंकि वे कठिन से कठिन कार्य करना जानते हैं, समझे? तो ये व्याकरण शास्त्र की महिमा है कि सरल से सरल, कठिन से कठिन सभी कार्यों को, सभी प्रकार के संपादन कार्यों को लेखन से लेकर के वो कार्य कर सकने की उसमें क्षमता होती है। बहुत ऐसे तंत्र जगत के लोग मेरे पास फोन करके पूछते हैं, गुरुजी ये जो मंत्रोद्धार है जरा समझा दीजिए, कूट भाषा में है। तो व्याकरण शास्त्र से उस कूट भाषा को भी तंत्र शास्त्र के अध्ययन के कारण बता दिया जाता है, समझे? और वे लोग जो है बड़े प्रसन्न हो जाते हैं। जितने भी तंत्र शास्त्र में श्लोक रचनाएं होती हैं, देवी भगवती की स्तुति हो, शिव स्तुति हो, सब व्याकरण से हो करके ये स्तोत्र गुजरते हैं, तब जा करके पठनीय होते हैं, पाठ करने योग्य होते हैं, पारायण करने योग्य होते हैं, समझे? और व्याकरण पढ़ने वाला व्यक्ति अपने जीवन में जब व्याकरण शास्त्र का अनुशासन उतारता है तो उस जीवन में पहला अनुशासनम, अनुशासनम तदनंतरम ज्ञानम, अपने जीवन को वह बेहतर करने लगता है, अपने अध्ययन करने लगता है। क्योंकि व्याकरण शास्त्र की यह महिमा है कि आपकी बुद्धि को सूक्ष्म से सूक्ष्मतम स्तर तक पहुंचा देती है, इतनी क्षमता है उसमें। यह प्रोग्रामिंग विद्या है, कंप्यूटर का जो कंसेप्ट है प्रोग्राम्स का, वो सब पाणिनि अष्टाध्यायी से प्राप्त है। ये पाणिनि ऋषि ने जो कंसेप्ट दिया, उसी कंसेप्ट पर ये प्रोग्राम बनाया जाता है कंप्यूटर का। और इस विषय को किसी को जानना और समझना हो कि प्रोग्राम कैसे बनाया जाता है, तो व्याकरण के सूत्र उस तरह से शब्दों पर काम कर रहे होते हैं, उसी तरह के शब्दों पर। किसी भी शब्द की व्युत्पत्ति के भीतर जाते हैं और धातु प्रत्यय को सूत्रवत उसका सही तरह से सिद्धि कर देते हैं। तो वह जो सिद्धि का प्रोग्राम है वही कंप्यूटर का प्रोग्राम है, समझे? ये महिमा है व्याकरण शास्त्र की। तो जब अपने जीवन में व्यक्ति उतारता है तो उसका जीवन संयमी होता है, वेदांत का अध्ययन करने लायक हो जाता है और बहुत सारी बातों को समझने लायक हो जाता है, तो सदाचारी हो जाता है, समझे? मिथ्या वाचन नहीं करेगा, व्याकरण शुद्ध सत्य बोलने के लिए प्रेरित करेगी। जब शुद्धता रहेगी वाणी में तो सत्यता आएगी। आप देखिए तैत्तिरीय उपनिषद में शिक्षावल्ली में जो दीक्षांत समारोह बड़े-बड़े होते हैं, जो उसमें दीक्षा दी जाती है, विद्यार्थियों को उपदेश दिया जाता है, जो बड़े-बड़े ये विद्यार्थी जो उपाधि प्राप्त करते हैं, बड़ी-बड़ी डिग्रियां दी जाती हैं, उसमें कहा जाता सत्यम वद, तो सत्य बोलने के लिए प्रेरित किया जाता है। जो सत्य बोलेगा वही धर्मम चरा, वही धर्म का आचरण करने वाला हो जाएगा। उसके बाद आगे देखिए, जो धर्म का आचरण करेगा तो वह स्वाध्याय करने वाला हो जाएगा। स्वाध्याय क्या है? अपने इंद्रियों पर किया जाने वाला अध्ययन स्वाध्याय है। अपनी बुराइयों पर, अपनी कामनाओं पर, अपनी वासनाओं पर किया जाने वाला अध्ययन स्वाध्याय है, समझे? अध्यात्म शास्त्र के अनुसार इसी को स्वाध्याय कहते हैं कि आप क्या क्या करते हैं, ध्यान लगाइए, देखिए कि आपसे कहीं कोई गलत तो नहीं हो रहा है, कहीं मिथ्या वाचन तो आप नहीं कर पा रहे हैं, अपने स्वार्थवश आपकी वाणी कहीं जो है झूठी तो नहीं हो रही है, कहीं चापलूसी करने में आप माहिर तो नहीं हैं, झूठ बोलने में आप मास्टर आपने तो नहीं करी है। तो ये सब विचार अंदर होने लगता है। और आ, कहा गया है कि मोहि कपट छल छिद्र न भावा, तो छल छिद्र इन सबों का जो है निराकरण हो जाता है व्याकरण शास्त्र पढ़ने से, समझे?
जी जी।
जैसे व्याकरण शास्त्र शुद्ध शुद्ध बोलना, लिखना, पढ़ना ये विद्या सिखला देती है, उसी तरह से जीवन में भी शुद्धता आ जाती है, समझे? शुद्धता जीवन में आ जाती है। ऐसे तो बहुत सारे विषय हैं बोलने के लिए व्याकरण शास्त्र पर। ऐसे से मेरे पास उदाहरण भी आते हैं कि संधि के थोड़े से संधि के हेर फेर से जो है अर्थ का अनर्थ हो जाता है। मेरे पास उदाहरण है, हो सकेगा तो अगले वीडियो में बना दूंगा, समझे? कई ऐसे उदाहरण दूंगा। मैं पहले भी कई ऐसे जो है लोगों को बताते रहा हूं कि आ, आप जो है सहस्त्र न बोलिए, त्र न बोलिए, सहस्र बोलिए, सर सहस्र बोलिए। ऐसे ही सन्यासी में लोग लिखते हैं, बड़े बड़े विद्वानों, बड़े बड़े साधु महात्माओं के बैनर पोस्टर पर देखता हूँ अशुद्धियां लिखी रहती हैं दुनिया भर की। सन्यासी में ऊपर भी बिंदु है और नौ आधा है, लेकिन लोग एक ही नौ का प्रयोग करते हैं। ऐसे से बहुत सारे शब्द हैं जो लोग गलत बैनर पोस्टर लगवाते हैं। मैं तो देखता हूँ, अब किससे किससे जाऊं कहने, शुद्धि करवाने, यही मेरा काम रह गया है। एक बार जो है रामो विग्रहवान धर्म, अयोध्या जी में जो श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट है उसके लोगों पर लिखवा दिया था रामो विग्रहवान धर्म। अब न हलंत नहीं किया था तो मुझे यहां से टोकना पड़ा, बताना पड़ा, समझाना पड़ा कि न को हल करिए, नहीं तो धर्म नहीं अधर्म अर्थ हो जाएगा। तो उन लोगों ने ठीक करवाया।
न को हल किया, रामो विग्रहवान धर्मः। अब ठीक है। तो यह व्याकरण के कारण ही ठीक करवाया गया, सोशल मीडिया के माध्यम से बात बताई गई, बहुतों को पता है, समझे? मैं कहूंगा सभी विद्यार्थियों से कि व्याकरण शास्त्र पढ़ने के प्रति अपनी रुचि रखें, बढ़ाएं, और व्याकरण के कारण आप श्रीमद् भागवत महापुराण, गीता, उपनिषद, वेदांत जो भी आप कथा भी करेंगे, कुछ भी करेंगे, प्रवचन देंगे, तो आपकी वाणी से महर्षि वेद व्यास जी द्वारा जो ज्ञान दिया गया है वह सही रूप में प्रतिपादन हो सकेगा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। ओम नमो नारायणाय।